नमस्का इन खबर में आपका स्वागत है बिहार में सातवी बार नितिश कुमार मुख्य मंत्री बन गए है लेकिन सपत ग्रहार समारोब में न तो वो रवनक थी और नहीं वो उत्साह था जो होना चाहिए था क्या इसका एक मात कारण जेडियू का कमजूर होना है या बीजेपी में जो विहार ओप्रेशन हुआ ये ओप्रेशन पिडगत बदलाव का है ठीक उसी तरीके से जैसे 2013 में लालकृष्ट अडवाणी जैसे बुजुर्ग नेताओं को किनारे करके नरेंद मोधी को पीम का उम उसी फेश से बिहार गुजर रहा है आपने समाने जीवन में देखा होगा कि जो रिष्टे होते हैं वो कई बार एसेट्स होते हैं और कई बार वही आपके उपर बर्डन बन जाते हैं सुसील मोधी और नितीश कुमार की जो दोस्ती है वो एक लिमिट तक ही आगे बढ़ा से कोई गुरेज नहीं ये अमिट साह और नरेन मोधी की जोड़ी है क्या है पूरी इंसाइड इस्टोरी क्यों राजनात सिंग को भेजा गया क्यों नहीं इस जोड़ी के चहेते किसी नेता को भेजा गया समझते हैं पूरी बात दरसल बिहार में जिस तरीके से चुनाव वो नितीश कुमार को कमजोर करने की पटका था बीजेपी बहुत पहले लिख चुकी थी तीर उसका निसाने पे लगा एलजेपी खुद तो एक ही सीट जित पाई लेकिन जेडियो को जमीन पे पटक दिया नितीश कुमार भी इस बात को चुनाव के दोरान ही समझ गये थे लेकिन अब वो कुछ कर नहीं सकते थे जेडियो जमीन पे आ गए 43 सीटे मिल गए बीजेपी जो चाहती थी उसको 74 सीटे मिल गए अब जब इतनी सीटे मिल गए एक नमबर और दो नमबर की पाटी में सिर्फ एक सीट का अंतर रह गया तब बीजेपी के सिर्ष निर्थित् बदलाव किया जाए क्योंकि बीजेपी अब अपना चीफ मिनिश्टर चाहती है और सुसील मोदी के रहते ये संभव नहीं था तो दिल्ली में ये पटकथा लिखी गई जेपी नड़ा अमित साह के बीच में और पटकथा लिखने के बाद दिपावली पे बुला करके बलक फिर क्या हुआ राजनाथ सिंग इस खेमे के नेता नहीं माने जाते हैं राजनाथ सबको पता है कि राजनाथ सिंग जो नरेनमोदी और अमित साह के जोड़ी है उससे अलग है रक्षा मंत्री है वो बात अलग है दो बार बीजेपी के अध्धक्ष रह चुके हैं उनका चे नितीज कुमार से भी अच्छे रिलेशन है तो ये ऑप्रेशन इस तरीके से अंजाम दिया जाना था कि नितीज कुमार को भी बूरा ना लगे और सुसील मोदी भी बरिश्ट नेता है इसलिए बजाय कोई कड़वाहट होने के ऑप्रेशन आसानी से अंजाम दे दिया जा ह ज़र राजनाज सिंग जैसे ही उत्रे एरपोर्ट पे वहाँ से सिधे इस्टेट गेस्ट हाउस गए और इधर बिधायक बिजेपी के इंतिजार कर रहे थे कि पहले बिजेपी बिधायक गलकी बैठक होगी उसमें नेता चुना जाएगा उसके बाद नितीज कुमार के नेता और उपनेता घोशित करना है और ये बात वहाँ जागर के नितीज कुमार के जो एंडिये के बैठा कुरहिती वहाँ एलाम कर दिया गया बहुत भारी मन से सुसील मोदी ने एलाम किया अब इसके बाद आप जब राजना सिंग नितीज कुमार के रेजिदेंस पर पह लेकिन इतीज कुमार के पास भी चुनाओ के दौरान भी कोई बिकल्प नहीं था और इसमें भी कोई बिकल्प नहीं है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि भविस्य में उनके सामने रास्ते खुलेंगे तो दोनों दल बात को समझ रहे हैं लेकिन अपने-पने हिसाब से दाओ चल रहे हैं यह हो गया सुसीर मोदी नराज होकर के ट्वीट कर देगे कि उनसे कारिकरता का पद कोई नहीं छिन सकता देवेंद भर्णविस डैमेज कंट्रोल के लिए आ गया है कि बड़े नेता है उनको बड़ी जीमेदारी दी जाएगी निश्चित रूप से हाई कमान सोच रखा होगा कि उनको कोई जीमेदारी दी जाएगी लेकिन जब भी किसी को किनारे लगाया जाता है तो ऐसे ही लगाया जाता है और सिर्फ उनी को नहीं लगाया गया है गौर किजिए ननकिसोर यादो प्रेम कुमा बिनोद नरांज हाँ और यह जितने उस पिढ़ी के जा रहा है फिर अब चलाएगा को जो चेहरे आपको दीख रहे हैं जान बूझ करके आप वैसे समदाय से चुना गया किसको तारकिसोर प्रसाद को और नोनिया समा से चुना गया रेड़ी दवी को दोनों जो है एक वैसे समदाय से हो गया और एक अत्पिछड़ा हो गया साधिर अपना था कि सुसीर मोधी को हटाए तो उसी बर्ग को फिर से वापस लाएं लेकिन असली जो अब कमांड हात में रानी है वो भुपेंद्र यादो और नित्यानंदराय के नाम पे नितिश कुमार तयार नहीं हुए अधर्वाइस वो डिप्टिस चीफ मिनिस्टर ह तो आप पर्दे के पीछे से असली रणिती बनाएंगे बिहार में पाटी को कैसे आगे ले जाना है कैसे नितिश कुमार को कमजोर करना है कैसे घिरना है ये भुपेंद्र यादो और नित्यानंदराय मिल करके अब बिहार को चलाएंगे और अभी कई परिवर्तन होंगे ब वैसे ही 2020 में बिहार में नित्रित में बीजेपी बदलाओ कर रही है। यह है फूरी इंसाइड इस्टोरी। तो आप रहे हैं न बेख खबर देखते रहे हैं इन खबर। थैंक्य। इन खबर चानल को सब्सक्राइब करें।